दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक जबरदस्त श्टोरी बताता हूँ शायद आपने उसे पहले भी सुना होगा एक बार क्लास में एक उस्ताद ने माश्टर ने बच्चों से कहा कि तुम में से कोई ऐसा है जो कल जन्नत से मिट्टी लेकर आए चुटी हो जाती है सारे बच्चे अपने घर चले जाते दूसरा दिन होता है क्लास लगती है सारे बच्चे मौजूद माश्टर भी मौजूद उसमें से एक बच्चा खड़ा होता है और कहता है कि माश्टर साब आपने जन्नत से मिट्टी लेकर आने को कहा था मैं लेकर आया हूँ माश्टर एकदम चौकनना हो जाता है और क्लास के सारे बच्चे चौकनने हो जाते है माश्टर पूचता है वो कैसे तो वो बच्चा बड़ी मासूमियस से जवाब देता है और कहता है कि माश्टर साब ये जो आप मिट्टी देख रहा है ना ये वो मिट्टी है जिसे मेरी मा के कदमों ने छूलिया था और बेशक मा के कदमों तले चन्नत होती है अगर सहमत हो तो शेयर जरूर करना